Hello friends, welcome to my channel GK cafe. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे cet के बारे में, Common eligibility test के लेकर। इस पर देखिए मेरे पास कमेंट भी आए हैं और इंस्टा पे मेरे को मैसेज किया था कि सर इसके बारे में कंप्लीट में बता दीजिए। वैसे आपने यूट्यूब पे अगर आप सर्च मारेंगे तो आपको बहुत मिल जाएंगे वीडियोस। इसमें हम थोड़ी कॉमनली बात देखेंगे और इससे सबसे बड़ी बात क्या है, इसमें स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा इसको हवा बना रखा है इसको कि क्या है ये, इसमें क्या प्रॉब्लम है। मैं सारी डिस्कस करूंगा, आपका सारा सॉल्यूशन निकाल दूंगा इसमें। इससे कोई ज़्यादा आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये तो थोड़ा बहुत नॉर्मल होता ही है, हर चीज़ में चेंजेस आते हैं। तो इसमें मैं सारी आपको डिस्कस करूँगा इस वीडियो के अंदर। अच्छा, एक बात ये देखेंगे कि हमारे एग्जाम पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा इसका, CGL 2020 पर या CHSL हो गया या MTS हो गया, इस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। NTPC पे भी देखेंगे और रेलवे ग्रुप डी पे भी इससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा इस पूरे ओवरऑल cet का, ठीक है। और ये भी देखेंगे कि syllabus क्या एक वैलिड रहेगा, क्या एक आइडियल syllabus रहेगा उनके अकॉर्डिंग। एक तरीके से एजम्पशन लगाएंगे हम, कोई ज़्यादा मैं आपको ये नहीं बोलूँगा क्योंकि उन्होंने अभी नोटिफाई नहीं किया है बोर्ड ने, बस उन्होंने अनाउंस किया है कि cet 2021 से आने वाला है, ठीक है। तो पूरी वीडियो को देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ बहुत जल्दी से, शॉर्टली आपको सारी बातें पता होंगी। क्या होगा कि cet के बारे में इन्होंने क्या कंडक्ट कराने का इसका पर्पज़ था इनका। देखिए टीयर 1 होगा, पहले जो बोर्ड जैसे एसएससी अलग लेती थी, बैंक अलग लेता था, आईबीपीएस और रेलवे अलग लेता था, बट अब एक तरीके से इन्होंने cet common based examination होगा ये, और इन्होंने एक तरीके से एक एजेंसी को नियुक्त कर देना है और वो एजेंसी एग्जामिनेशन लेगी टीयर 1 का। बट यह ध्यान रखिएगा टीयर 2 का एग्जामिनेशन जो बोर्ड पहले लिया करती थी वही लेगी। तो जो भी चेंजेस होने हैं वो टीयर 1 में होने हैं, टीयर 2 में नहीं है। वो अलग अलग बोर्ड अपने हिसाब से एग्जामिनेशन लेंगे, जैसे पहले लिया करता था मेंस हो गया एसएससी के लिए, और आईबीपीएस वाला अपना मेंस लेता था, फिर आरआरबी अपना मेंस लेता था, उस तरीके से, ठीक है। तो टीयर 1 में चेंजेस आएंगे। दूसरी बात देखिए, साल में 2 बार होगा ये, ग्रेजुएशन का अलग होगा, टेंथ का अलग होगा और ट्वेल्थ का अलग होगा। और एजुकेशन क्राइटेरिया जो पहला हुआ करता था वही रहेगा, दो दो बार होगा, ठीक है। इन सभी का, ग्रेजुएशन का, टेंथ का एंड ट्वेल्थ का स्कोर 3 साल तक इनका वैलिड रहेगा। अगर आप कोई स्कोर इसमें लाते हैं और अच्छे से मार्क्स लाते हैं और आपके वही मार्क्स कंसिडर किए जाएंगे जो आपके बहुत मैक्सिमम होंगे, ठीक है। मान के चलिए तीनों में से आपने एग्जामिनेशन दे रहे हैं और आप में किसी में 80 है, किसी में 100 है, किसी में 120, तो आपके कंसिडर किए जाएंगे 120 वाले, ठीक है। यह ध्यान रखिएगा, ये बेनिफिट वाला पॉइंट बोलता हूँ मैं। दूसरी बात, एज रिस्ट्रिक्शन होगा, जैसे होता था वो सेम होगा, गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि जैसे पहले हुआ करता था सेम एज रिस्ट्रिक्शन रहेगा, इसमें कोई दिक्कत मत लीजिएगा। अच्छा, दूसरी बात, ये इंप्लीमेंट कब से किया जाएगा? इन्होंने तो बोला है 2021 से, बट मेरे हिसाब से थोड़ा ऊपर जाएगा, क्योंकि देखिए अभी पेपर वर्क है अभी इनका, इसको इंप्लीमेंट करना बहुत आसान काम नहीं है। तीनों बोर्ड से इनको पहले syllabus कलेक्ट करना है, फिर तरीके से इनको एग्जाम कंडक्ट कराना, इतना ईजिली काम तो होगा नहीं, पहली बात, ठीक है। और स्पेशली कट ऑफ निकलेगी इनके, ये भी ध्यान रखिएगा आप, ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। उस कट ऑफ को आपको क्लियर करना पड़ेगा और मैक्सिमम मार्क्स लेने आने पड़ेंगे, उसी को आपको कंसिडर किया जाएगा। ये मैंने आपको क्लियर कर दिया। जो छोटे छोटे टॉपिक थे ये आपको नॉर्मली पहले ही पता होगा, 2 साल से बात चल रही है इस बारे में और आपने वीडियोस भी देख रखी होंगी। अब मेनली जो मैं आपको बताऊंगा, एक तो syllabus के बारे में क्या होना चाहिए, क्या इंपैक्ट पड़ेगा इससे सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से।
और दूसरी बात, इससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा हमारे एग्जामिनेशन को लेकर जो हाल ही में अभी एडवर्टाइज हो चुके हैं या निकल चुके हैं सभी एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। So firstly we are discussing about that what will be our syllabus in this CET examination. हमारे CET के एग्जामिनेशन में क्या syllabus रहेगा, क्या इंपैक्ट पड़ेगा, एक ओवरव्यू है, मैं अपने व्यू दे रहा हूँ, हर कोई अपना व्यू दे रहा है क्योंकि अभी इन्होंने कोई कंफर्मेशन नहीं दी है syllabus को लेके। तो देखिए मैं आपको पहले बताता हूँ, एक आइडियल ही syllabus रहेगा, कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा इससे ज़्यादा। लोगों ने बहुत इसका वो बना रखा है कि सर क्या फ़र्क पड़ेगा या रेलवे के एग्जामिनेशन में, बैंक के या एसएससी में, एक आइडियल बनेगा। आप खुद समझिए, मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ कौन सी चीज़ें। सो सबसे पहले मैं आपको एक syllabus वाइज समझा देता हूँ। जैसे रेलवे का आपको पता होगा जीके, मैथ्स और रीजनिंग पूछी जाती है। बैंक में जीए पूछी जाती है, मैथ्स पूछी जाती है, इंग्लिश और रीजनिंग। एसएससी में भी सेम है, बस थोड़ा सा इंपैक्ट अलग होता है एसएससी का। जैसे जीके, जीए की जगह जीके पूछी जाती है यहाँ पर एसएससी में, मैथ्स पूछी जाती है और इंग्लिश पूछी जाती है और रीजनिंग। अच्छा, बैंक और एसएससी में क्या डिफरेंस हो गया, वहाँ पे जीए पूछी जाती है, यहाँ पे जीके पूछी जाती है। तो दोनों में डिफरेंस क्या, वहाँ पे करंट ज़्यादा पूछी जाती है तो यहाँ पे ऑल सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। मैथ्स वहाँ पे सिंप्लीफिकेशन पूछी जाती है, मतलब कैलकुलेशन बेस कितनी आपकी अच्छी कैलकुलेशन है। यहाँ पे एडवांस और अरिथमेटिक पे ज़्यादा काम किया जाता है, एडवांस पे ज़्यादा पूछा जाता है। फिर इसके बाद देखिए तो इंग्लिश वहाँ पे टफ ज़्यादा पूछी जाती है बैंक में, और यहाँ पे नॉर्मल वो होती है एसएससी के एग्जामिनेशन में। और देखिए रीजनिंग वहाँ पे सबसे मानी जाती है टफ, तो बैंक की मानी जाती है, यहाँ भी इंग्लिश सॉरी रीजनिंग ईजी होती है एसएससी की। ओवरऑल देखें तो ये CET का ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा बैंक वाले एग्जामिनेशन जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके एस्पिरेंट पर, एसएससी पे नहीं, क्योंकि ओवरऑल अगर देखेंगे तो ये एसएससी के तरीके से पैटर्न आएगा, आप देख लीजिएगा syllabus का, क्योंकि ओवरऑल जितने एग्जाम होते हैं स्टेट गवर्नमेंट के होते हैं कोई भी, ठीक है, ये सारे किस बेस पे होते हैं, एसएससी बेस पे होते हैं। जैसे जीके पूछी जाती है, मैथ्स पूछी जाती है, इंग्लिश पूछी जाती है और रीजनिंग पूछी जाती है। बैंक का अलग ही लेवल होता है, इसलिए मेरे हिसाब से बैंक वालों को ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। वैसे ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, सब आपस में कर देंगे। देखिए दूसरी बात क्या, रेलवे के एग्जामिनेशन में आ, आपका इंग्लिश नहीं पूछी जाती, तो ये भी चांसेस हो सकते हैं कि इंग्लिश पूछी जाती भी है syllabus में कि नहीं, अभी ऑफिशियल कोई मेंशन नहीं किया है। और अगर देखी जाए तो मैं आपको नॉर्मली बताऊं तो एक तरीके से रीजनिंग नॉर्मल पूछी जाएगी, बैंक लेवल की नहीं पूछी जाएगी, ये आप ध्यान रखिएगा। मेरे हिसाब से बता रहा हूँ और ये मेरा व्यू है एक तरीके से, और ये मेरे हिसाब से बहुत इंपैक्टफुल रहेगा ये हमेशा के लिए। और बाकी बात रही, देखिए होगा फ़र्क पड़ेगा तो ये हो सकता है अगर इंग्लिश जोड़ेंगे ये तो इस CET में तो इंग्लिश थोड़ी टफ हो जाएगी। वैसे मेरे हिसाब से मुश्किल है क्योंकि रेलवे के एग्जामिनेशन में इंग्लिश नहीं पूछी जाती है। ओवरऑल देखेंगे तो एक आइडियल syllabus बनेगा, कोई ऐसा नहीं है कि आप ज़्यादा इसमें डरने लग जा रहे हैं, ठीक है, इतना आपको पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक सिंपल बता रहा हूँ, स्पेशली मैं यही कहूँगा आपको कि अपने ही जो आपका तैयारी चल रही है उस पर फोकस करिए और कहीं फालतू में करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आपको पता है टीयर वन पे तो फ़र्क आ रहा है, टीयर टू तो सेम ही होगा सभी का, वो बैंक का अलग हो जाएगा जैसे उनका होता है, एसएससी का अलग होता है, मैथ्स जैसी पूछी जाती है, इंग्लिश पूछी जाती है, वो सारा अलग अलग है। हमें बस टीयर वन पे ज़्यादा कमांड नहीं रखनी, पहले हमको अपने टीयर टू पे तो कमांड रखनी है ना कि हमें कैसे अपनी प्रिपरेशन रखनी है, तो इस पर ज़्यादा उलझने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ।
C G L two thousand seventeen हुआ था, उसमें इतना हवा बनाया था कि मेंस का एग्जामिनेशन जो था मैथ्स, उसमें बहुत टफ पूछी गई थी, सारे पूछे गए थे। बट मैंने एग्जैक्टली जब उसका टेस्ट पेपर लगाया तब मुझे पता चला कि एग्जैक्टली उसमें 10 से 15 क्वेश्चन टफ आए थे। नॉर्मली ज़्यादा से ज़्यादा 20 क्वेश्चन, 80 क्वेश्चन नॉर्मल थे जैसे पूछे जाते थे। तो इसमें मत कंफ्यूज होइए, हमें अभी कुछ मत सोचिए, जो आपका एग्जामिनेशन आ रहा है जैसे प्रिपरेशन चल रही है वैसे करिए, इस पर ज़्यादा काम मत करिए कि हमें सी ई टी पे कैसे ध्यान देना या आप बैंकिंग लेवल की रीजनिंग करने लग जाए तो ऐसा कुछ फ़ायदा नहीं है। जैसे रेलवे वाले कर रहे हैं जो प्रिपरेशन, उनको रेलवे के हिसाब से तैयारी करनी चाहिए, जैसे उनका syllabus है सेम वैसी करिए, इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मैं आपको बता रहा हूँ। और अगर फ़र्क पड़ता भी है तो सभी एग्ज़ाम वाले स्टूडेंट्स के लिए पड़ेगा ना, बैंक हो, रेलवे हो, एसएससी हो, सभी के लिए, और वो सारे स्टूडेंट हैं, ऐसा तो नहीं है यूपीएससी वाले घुस जाएंगे इसमें। तो इसमें थोड़ा प्रैक्टिकल होकर हमें समझना चाहिए, तभी हमारा कोई एग्ज़ाम निकलता है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी सोच के चलते चले और हमारा इन चीज़ों में हम फंसते रहें, तभी एग्जामिनेशन में हम फंस जाते हैं। तो इस चीज़ों पे ध्यान नहीं देना, जो अभी चल रहा है एग्जामिनेशन हमें उसी के हिसाब से प्रिपरेशन करनी है, आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो syllabus का मैंने एक तरीके से ओवरव्यू दे दिया, बाकी अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा उससे सारा क्लियर हो जाएगा कि क्या इनका कहने का तरीका है या किस तरीके से एग्जामिनेशन होंगे, ठीक है। तो अब पह-, अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है वो बताता हूँ कि जो 2021 में जो कह रहे हैं कि इस हिसाब से एग्जामिनेशन होंगे, तो क्या रेलवे ग्रुप डी आएगा, N T P C, C G L 2020, C H S L हो गया और सी पी ओ हो गया जो अभी आया 2020 का, और एम टी एस, ये सारे क्या इसमें कंसिडर किए जाएंगे। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ सी जी एल 2020 के बारे में कि ये आएगा कि नहीं, इस पर फ़र्क पड़ेगा। मेरे व्यू के अकॉर्डिंग ऐसा मैं सोचता हूँ कि 90% नहीं होगा इसके अंदर, क्योंकि देखिए सी जी एल 2021 पे ये इंप्लीमेंट हो सकता है, बट इसमें नहीं होगा क्योंकि ये 2020 की वैकेंसी आएगी, क्योंकि पहले से डिले चलता है एस एस सी में। और ये एक तरीके से इन्होंने हैंड रिटर्न काम है, ये अभी कुछ इन्होंने इंप्लीमेंट नहीं किया है, कुछ ऐसी सोच नहीं बनाई है। और एक तरीके से जब भी कोई, अ, बोर्ड होता है या कोई भी चीज़ डिक्लेयर करते हैं, एक तरीके से पहले ही ओवरव्यू दे देते हैं, तो स्टूडेंट को ऐसा नहीं है कि 2 महीने पहले ही बताएंगे कि syllabus और आपको प्रिपरेशन करनी है। और इसमें ये आपको पता है सारे ओवरऑल एक ही एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो इसमें मेरे हिसाब से सी जी एल 2020 को नहीं ऐड किया जाएगा, सी जी एल 2021 हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत लंबा प्रोसेस है, अभी बहुत चीज़ें इसमें अभी लगेंगी और गवर्नमेंट का काम है, आपको पता ही है। दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ, देखिए 90% बोल रहा हूँ मैं, 10% हो भी सकता है, बट मेरे हिसाब से अगर मैं अपने हिसाब से बताऊँ तो 100% मैं नहीं मानता कि सी जी एल 2020 इसमें आ जाएगा सी ई टी के अकॉर्डिंग। और बच्ची C H S L 2020 तो एकदम क्लियरेंस है कि सी जी, ये सी एच एस एल का एग्जामिनेशन है, बिल्कुल ही जो टी सी एस ले रही है वही लेगी, क्योंकि ऑलरेडी पहले ही शिफ्ट हो चुकी है, पोस्टपोन हो रखा है एग्जामिनेशन, ना कि ऐसा हुआ है कि रुक गया है। तो आपको ये समझना है कि ये तो टी सी एस लेगी, ऐसा कोई नहीं सी ई टी लेगी इस एग्जामिनेशन को, सी एच एस एल वाले को। अब बचता है एन टी पी सी और ग्रुप डी और मैं सी पी ओ, इस सभी के लिए कह रहा हूँ मैं, जो 2020 वाले हैं सारे इसी में इंप्लीमेंट होंगे, ये ध्यान रखिएगा मेरे हिसाब से। बाकी अपनी, आ, अब उनके क्या हिसाब से होता है, गवर्नमेंट क्या सोचती है इसके ऊपर, पर मेरे हिसाब से तो यही होगा 2020 वाले नहीं ऐड होंगे सी ई टी के एग्जामिनेशन में। अब इसके बाद हम देखते हैं एन टी पी सी और ग्रुप डी। ग्रुप डी को तो बाद में बात करता हूँ मैं। एन टी पी सी जो 2019 में आया था, तो ये 2021 में तो ऐड ही नहीं होना चाहिए सी ई टी के हिसाब से, तो ये भी ऐसा है कि एन टी पी सी भी नहीं होगा मेरे हिसाब से। और बच्चा ग्रुप डी, तो ग्रुप डी तो वैसे भी नहीं होगा, क्योंकि इसमें ग्रुप इन्होंने खुद ही अपने नोटिफिकेशन में और इन्होंने मेंशन कर रखा है इन्होंने कि ग्रुप बी और सी वालों को ऐड करेंगे इसके अंदर, सी ई टी के अंदर। तो ग्रुप डी के हिसाब से मेरे हिसाब से जो वेंडर होता है एग्जामिनेशन जो लेगा वही लेगा, ये इसके अंदर नहीं आएगा सी ई टी में।
बाकी बची देखिए ये ध्यान रखिएगा एमटीएस का एग्जामिनेशन ग्रुप सी के अंदर आता है तो ये जरूर सीईटी में होगा, बट वो 2021 अगर कोई आगे एमटीएस की वैकेंसी निकलती है, मेरे हिसाब से जो 2020 के सारे एग्जामिनेशन है वो सीईटी के अकॉर्डिंग नहीं आने चाहिए। बाकी गवर्नमेंट के हिसाब से क्या होता है वो मैं नहीं कह सकता, बट मेरा व्यू यही है और जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसी पर लगे रहिए, इस पर कंफ्यूज मत होइए क्योंकि सरकार पहले ही आपको क्लियर कर देगी चार पाँच महीने पहले कि हमारा ये syllabus है। तो ये मेरे हिसाब से तो यही होना चाहिए कि आपका सीईटी में नहीं आएगा 2020 के सारे एग्जामिनेशन जो एडवर्टाइज हो चुके हैं, सीपीओ हो, स्टेनोग्राफर हो, तो आपके हिसाब से यही रखिएगा कि आपको फोकस करना है जो आपका एक्चुअल syllabus है उसी पे ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। So thank you.